डियर एवरीवन, कैसे हो सब? बिल्कुल बढ़िया। तो चलिए बच्चों, unit 2 solution class 12 chemistry से बनाते हैं एग्जाम्पल 2.1। ओके, तो एग्जाम्पल 2.1 बनाएंगे और समझेंगे कि कैसे बनाना है। ऐसे तो ये आपके एनसीईआरटी बुक में बनाया हुआ प्रॉब्लम है, बट समझना होता है आपको कि बनाने का तरीका क्या है, कैसे बनाना है, कौन सा फॉर्मूला लगेगा, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करते वक्त किस किस बातों का ध्यान रखना चाहिए आपको, ताकि आपका न्यूमेरिकल बिल्कुल सही बने और आप गलती नहीं हो आपसे, मतलब कैसे बनाने का क्या तरीका है वो देखेंगे। ठीक है, तो देखिए एग्जाम्पल 2.1 कहता है, क्वेश्चन पढ़ रही हूँ मैं, आप ध्यान से समझिएगा। Calculate the mole fraction of ethylene glycol, जिसका फॉर्मूला दे रखा है C two H six O two in a solution containing 20% of C two H six O two by mass. ठीक है, तो देखिए क्या कह रहा है, सबसे पहले तो 20% बाई मास कहता है, है ना। तो 20% बाई मास का मतलब हो गया क्या, weight by weight, percentage weight by weight जो होता है, यानी सॉल्यूट भी जो है वो वेट में और सॉल्वेंट जो है वो भी वेट में। यानी जब सॉल्यूशन तैयार करते हैं हम लोग तो सॉल्यूशन में क्या होता है आपका, सॉल्यूट होता है प्लस सॉल्वेंट होता है, है ना। तो ये भी, इसका भी ग्राम, इसका भी ग्राम। अब आप समझें 20% का मतलब है कि सॉल्यूशन है 100 का, सॉल्यूशन ओवरऑल सॉल्यूशन कितने का बनना है, 100 ग्राम का, और उसमें चूंकि ग्लाइकोल क्या है, इथाइलिन ग्लाइकोल क्या है, सॉल्यूट है, तो सॉल्यूट का परसेंटेज कितना, 20, तो बचा हुआ कौन होगा, सॉल्वेंट होगा, यानी 20 प्लस 80 ओवरऑल कितना बनना है, 100 बनना है। यही है 20% बाई वेट का मतलब कि सॉल्यूशन का टोटल वेट कितना है, 100 ग्राम, उसमें सॉल्यूट कितना 20, तो बाकी बचा कितना 80, वो क्या सॉल्वेंट, जो कि होगा वाटर, यहाँ पे वाटर। ठीक है, क्योंकि Class 12 के अंदर जो पढ़ना है वो क्या है, लिक्विड सॉल्यूशन पढ़ना है, जिसमें एक्वस सॉल्यूशन ही मेनली पढ़ना है, तो यहाँ पे ये है वाटर। ठीक है, बात आगे समझ में। अब चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए क्या है आपका कि mole fraction निकालना है, किसका, इथाइलिन ग्लाइकोल का। तो mole fraction जो होता है, अगर आपको mole fraction निकालना होता है तो क्या करना होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, किसी भी, मान लीजिए कि किसी कंपोनेंट, दो कंपोनेंट ए और बी रहता है, तो उसमें अगर mole fraction निकालना है ए का, mole fraction ए का, तो क्या करते हैं, number of mole of A by number of mole A plus number of mole B. यही होता है mole fraction का जनरल फॉर्मूला। ठीक है, तो ग्लाइकोल का निकालना, इथाइलिन ग्लाइकोल का, तो यहाँ पे सिर्फ ए की जगह क्या लिख दोगे, इथाइलिन ग्लाइकोल लिख देंगे। ठीक है, ये एक फॉर्मूला हो गया कि ये होता है किसका, mole fraction निकालने का फॉर्मूला। ठीक है, अब बारी आती है कि mole fraction में क्या क्या निहित है, नंबर ऑफ moles निहित है, moles निकालना पड़ेगा, यानी moles का भी फॉर्मूला आना चाहिए। तो moles निकालने के लिए moles ऑफ C two H six O two. तो देखिए moles निकालने के लिए जो होता है, moles का मतलब होता है जैसे एन अगर निकालना है तो वेट बटे मॉलिक्यूलर वेट, वेट गिवन जो होता है बटे मॉलिक्यूलर वेट, यही है moles निकालने का formula. N equal to W by M, weight by molecular weight, weight by molecular weight. तो वेट आपके सॉल्यूट का कितना है, ट्वेंटी है, और मॉलिक्यूलर वेट आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो मॉलिक्यूलर वेट कैसे निकालते हैं, तो इथाइलिन ग्लाइकोल का मोलर मास निकालिए, molar mass, molar mass of C two H six O two, तो कितना हो जाएगा, देखिए सी टू एच सिक्स यानी कि एक कार्बन के लिए ट्वेल्व होता है तो दो के लिए twelve into two plus one into six, क्योंकि हाइड्रोजन का एक होता है, ऑक्सीजन दो है और एक ऑक्सीजन का कितना होता है सोलह, ठीक है। तो जब इसको ओवरऑल आप जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी टू ग्राम पर मोल, ठीक है। तो ये molar mass of ethylene glycol हो गया। तो इस जगह पे पुट करेंगे हम लोग, यानी moles of C two H six O two निकालेंगे कितना, twenty gram by sixty two gram per mole. तो देखिए ग्राम से ग्राम कट गया, तो क्या बचा आपके पास, ट्वेंटी मोल बचा। पर मोल ऊपर आ जाएगा तो मोल में कन्वर्ट हो गया, तो इसीलिए ये निकाला जाता है इस तरीके से। तो ट्वेंटी मोल हो गया हमारे पास क्या, इथाइलिन ग्लाइकोल, ठीक है। ट्वेंटी मोल क्या हो गया हमारे पास, इथाइलिन ग्लाइकोल, ठीक, ग्राम से ग्राम कट गया। उसी तरह से मोल ऑफ वाटर निकालेंगे आप, moles ऑफ वाटर। तो वाटर का वेट कितना है, चूंकि सॉल्वेंट है वाटर तो एट्टी ग्राम हो गया, और मोलर मास कितना हो जाएगा हाइड्रोजन वाटर का, एच टू ओ होता है तो सोलह और दो, एच टू ओ का कितना हो जाएगा, two into one plus sixteen, तो एटीन हो जाएगा ना, ये तो सबको पता है, ठीक है। तो यहाँ आप क्या लिखेंगे, एटीन ग्राम पर मोल, और ये ग्राम, तो ग्राम से ग्राम कट, तो पर मोल ऊपर आ जाएगा तो मोल में कन्वर्ट हो जाएगा। जब इसको डिवाइड कीजिएगा आप तो आएगा आपका फोर पॉइंट फोर फोर मोल। तो अब आप क्या देख, सॉरी पर मोल नहीं, मोल सिर्फ, ठीक है। तो क्या हमारा हो गया, अब हमारे पास वाटर का मोल पता है और इथाइलिन ग्लाइकोल का मोल पता है, तो हमको mole fraction निकालना है किसका, इथाइलिन ग्लाइकोल का, ठीक है। तो आप लिखेंगे mole fraction C two H six O two ethylene glycol, तो mole of C two H six O two by total mole बोलते हैं, या फिर ऐसे लिखते हैं C two H six O two plus N H two O. बात आ रही है आपके समझ में कैसे लिखा, टोटल मोल लिख दीजिए या फिर ऐसे लिखिए, क्योंकि इसमें सॉल्यूट और सॉल्वेंट ही तो है, ठीक है।
तो ये देखिए moles ऑफ ग्लाइकोल दिया हुआ है, moles ऑफ वाटर हमने निकाल लिया। अब आपको mole fraction निकालना था C two H six O two का। तो अब आप क्या करेंगे, मोल ऑफ ग्लाइकोल कितना, zero point three two two mole, हाँ, divided by zero point three two two mole plus four point four four mole, ठीक है। तो ओवरऑल कितना हो गया, zero point three two two mole divided by, इसको जब आप बनाएंगे सॉल्व कीजिए इसको, तो zero point three two two plus four point four four, इसको ऐसे करके मोल को बाहर कर लीजिए ताकि मोल से मोल कट गया। आप जानते हैं mole fraction क्या है, यूनिटलेस होता है, उसका कोई यूनिट नहीं होता है। इसी तरह क्यों नहीं होता ये भी आपको समझा दिया कि मोल से मोल कट गया, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कीजिए। तो देखिए जब आप इसे सॉल्व करेंगे इसे तो डिसमिल से डिसमिल हट जाएगा, और जब इसको बनाएंगे सॉल्व करेंगे डिवाइड करेंगे तो वैल्यू देगा zero point zero six eight, ठीक है। तो देखिए mole fraction of ethylene glycol कितना आया, zero point zero six eight आ गया। अब अगर mole fraction of water निकालना है तो आप फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं, जैसे अभी अब जस्ट मैंने अभी इथाइलिन ग्लाइकोल का निकाला वैसे भी, अदरवाइज हम जानते हैं कि solu mole fraction of solute plus solvent क्या होता है, solvent equals to always one, ठीक है। तो सॉल्यूट का पता हो गया, तो सॉल्वेंट का निकालने के लिए क्या कर सकते हैं, वन में से माइनस कर सकते हैं, यानी one minus x, one minus x C two H six O two कर सकते हैं। तो one minus zero point zero six eight कर सकते हैं, ठीक है, है ना। तो फिर इसे क्या करना है हमें, तो इसको सॉल्व कीजिएगा तो कितना आएगा आपका zero point nine three two, ठीक है। तो ये हो गया हमारा किसका, mole fraction of water, mole fraction of water, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। आगे के क्वेश्चन के लिए subscribe कर लीजिए चैनल को फटाक से बेल आइकन के साथ, ताकि जैसे ही वीडियोस डालूंगी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा और आप देख सकेंगे। समझ में आ गया हो तो लाइक शेयर भी कर लीजिएगा। और आप सुनिए ध्यान से एक बात कि आ, कहीं भी अगर कोई प्रॉब्लम रह जाता है, कोई परेशानी रह जाती है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ मिलता जुलता होता है तो उस टाइम उस प्रॉब्लम को दूर किया जा सकता है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day बच्चों।